Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट auction insights. तो ये जो auction insights फीचर है गूगल एडवर्ड्स का, इस फीचर की हेल्प से आप ये देख सकते हो कि आपकी एड्स कैसा काम कर रही हैं कंपेयर टू योर कॉम्पिटिटर्स। ये जो auction insights फीचर है ये अवेलेबल है आपके पास for search campaigns as well as for shopping campaigns. तो ये एक टेस्ट अकाउंट है जो पास्ट में मैंने कुछ एड्स टेस्ट की थी इस अकाउंट से, कुछ पचास साठ हजार रुपए हमने टेस्टिंग पे खर्च किए थे। सो, यहाँ पे आप auction insights के नंबर देख सकते हो। आप जो ये देख रहे हो डिस्प्ले यूआरएल डोमेन, यहाँ पे अलग अलग डोमेन्स आ रही हैं। यू इज uh, मेरा जो मैं एड रन कर रहा था, और देन ये बाकी डोमेन्स हैं जो और सेम कीवर्ड्स के लिए एड रन कर रही थी। तो यहाँ पे सबसे पहले एक चीज है impression share. So impression share का मतलब है कि आपकी एड्स कितनी बार दिखी, मतलब जो भी मेरे कीवर्ड्स थे ना वो जब सर्च हुए तो मेरी एड्स उसमें कितनी बार दिखी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी मेरे कीवर्ड्स थे उसके लिए जो मेरा इंप्रेशन था वो था 79%। मतलब मेरे जो कीवर्ड थे वो जब भी लोगों ने सर्च किए तो 79% टाइम्स, अगर 100 बार किसी ने सर्च किया तो 80 बार मेरी एड्स आ रही थी, बाकी सबकी आप देख सकते हो इससे कम है, है ना। तो इंप्रेशन शेयर इज कितनी बार सर्च हो रहा है, आप कितनी बार दिख रहे हो। देन सेकंड है ओवरलैप रेट। ओवरलैप रेट का मतलब है कि कितनी बार ऐसा हुआ कि किसी ने कोई कीवर्ड सर्च किया और आपकी एड भी दिखी और कॉम्पिटिटर की एड भी दिखी, है ना। तो देख सकते हो आप सबके लिए अलग अलग परसेंटेज है। यहाँ पे है 47%, मतलब यहाँ पे देखो ओवरलैप रेट है 55%, मतलब जब मेरी एड दिखी तो ये जो कंपनी है इसकी भी एड दिखी, ऐसा 55% टाइम्स हुआ। मतलब 100 में से 55 बार ऐसा हुआ जब मेरी एड भी दिखी और इस कंपनी की एड भी दिखी। बाकी नीचे और नंबर है, इनका भी सेम मतलब है। देन है position above rate. Position above rate का मतलब है कितनी बार दूसरे की एड मेरी एड से ऊपर दिखी, मतलब 1.57% है इस कंपनी का, मतलब 2% टाइम्स ऐसा हुआ जब इस कंपनी की एड मेरी एड से ऊपर थी, राइट। देन है top of the page rate. Top of the page rate का मतलब है जो गूगल पे सर्च होता है ना, तो एक होता है कि ऊपर एडें दिखती हैं, एक होता है रिजल्ट के नीचे एडें दिखती हैं, राइट। तो ऊपर एड्स आपकी कितनी बार दिखी, जब आपकी ऑर्गेनिक रिजल्ट स्टार्ट होता है उसके ऊपर आपकी एड्स कितनी बार दिखी, तो उसमें आप देख सकते हो 81%, मतलब मेरी एड्स कुछ 81% टाइम्स उसके ऊपर दिखी, ठीक है। और ये जो top of the page rate है ये अवेलेबल है only for search campaigns. Then absolute top of the page. Absolute top of the page का मतलब है कितनी बार मेरी एड नंबर वन पे दिखी, नंबर वन मतलब कैसे, जैसे ही सर्च किया और नंबर वन दिखी तो वो कितनी बार हुआ। देन है out ranking share. Out ranking share का मतलब है कितनी बार मेरी एड बाकी एडों से ऊपर दिखी।
राइट। सपोज करो पांच लोग एड रन कर रहे हैं, तो आउट रैंकिंग शेयर का मतलब है कितनी बार मेरी एड्स बाकी लोगों से ऊपर दिखी, that is out ranking share. तो आप यहां से काफी चीजें इंटरप्रेट कर सकते हो। आप देख सकते हो अस्सी परसेंट इंप्रेशन शेयर था, मतलब मेरी बिड वगैरह काफी अच्छी थी, इसीलिए मेरी एड को सबसे ज्यादा इंप्रेशन मिल रहा था। Then top of the page, मेरी जो एड्स थी वो ज्यादातर time top of the page दिख रही थी, मतलब मेरा अगेन क्वालिटी स्कोर वगैरह बाकी सब पैरामीटर अच्छे थे। Then absolute top of the page, कितनी बार मेरी एड नंबर वन पे दिखी। अब आप देखो ये जो कंपनी है इसका एब्सोल्यूट पेज है सत्तावन परसेंट, वो मेरे से ज्यादा है, बट देखो इसका इंप्रेशन शेयर कितना है, बस सत्रह परसेंट, मतलब सौ में से सत्रह बार इसकी एड दिख रही है, मेरी दिख रही है सौ में से अस्सी बार, और अस्सी में से पचास परसेंट मतलब अस्सी में से चालीस बार मेरी एड नंबर वन दिख रही है। ठीक है जी, तो ये auction insights है, यहां से आप ये नंबर इंटरप्रेट कर सकते हो। और अगर आपका इंप्रेशन कम आ रहा है इसका मतलब है आपको अपनी बिड बढ़ानी पड़ेगी। अगर आपका absolute top of the page rate कम आ रहा है मतलब आप नंबर वन पे नहीं दिख रहे, मतलब आपका क्वालिटी स्कोर खराब है, मतलब आपको अपनी एड इंप्रूव करनी पड़ेगी। ठीक है, तो ये नंबर देख के आप अपनी एड्स को इंप्रूव कर सकते हो और अपनी आरओआई को बढ़ा सकते हो। ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.